हेलो दोस्तों, ZeroLab में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग एक रिचार्जेबल मल्टीपर्पज़ Arc Lighter के बारे में जानेंगे। ये जो Lighter है ये मल्टीपर्पज़ है। नॉर्मल जो हमारे Gas Lighter होते हैं उससे केवल गैस को ही हम जलाने में प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इस तरह का जो Lighter है इससे हम कैंडल वगैरह भी जला सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे, मैं इससे कैंडल आपको जला के दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इससे हमने कैंडल जो है कैंडल को जला लिया है। तो इसी तरीके से इससे हम मल्टीपर्पज़ यूज़ में ले सकते हैं। तो इस तरह के Lighter को कैसे रिपेयर करना है, इसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं, ये सारा कुछ मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले अपने जो प्रचलन में Lighter है इनके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो हमारा नॉर्मल गैस का Lighter होता है कुछ इस तरह का होता है। इसमें यहाँ पे इसको हम प्रेस करते हैं तो इसके अंदर लगा हुआ एक हैमर जो है वो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल पे वार करता है। यहाँ पे एक पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल लगा होता है जिसपे जब हम हैमर से वार करते हैं ऐसी स्थिति में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जब हम इसको इस तरीके से प्रेस करते हैं तो इससे एक चिंगारी निकलती है। वो चिंगारी जो है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल के कारण निकलती है। यहाँ पे इसका एक और उदाहरण मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि इस तरह के Lighter होते हैं, इनको जब हम प्रेस करते हैं तो यहाँ से गैस निकलती है और साथ ही पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल एक चिंगारी जो है उस गैस को जलाने के लिए भेजता है, जिससे कि ये Lighter जो है हमारा जल जाता है। तो इस तरह का इसके अंदर पूरा यूनिट होता है पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल का। इसी के अंदर हैमर लगा हुआ है, इसी के अंदर पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल लगा हुआ है और ये वायर जो है इससे चिंगारी जो है वो हमारी गैस को जलाने के काम आती है। तो यहाँ पे ये जो Arc Lighter होते हैं ये Arc Lighter भिन्न होते हैं। इनके अंदर एक बैटरी लगी होती है और एक सर्किट लगा होता है जो कि बैटरी द्वारा करंट जो है वो लेके और उस सर्किट से आर्क जनरेट करता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसमें आर्क जो है जनरेट होती है और उस आर्क से हम मल्टीपर्पज़ इसको यूज़ कर पाते हैं। जैसे गैस को जलाना है तो भी यूज़ कर लेंगे, कैंडल जलानी है तो भी यूज़ कर लेंगे, बहुत सी जगह पे इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो Lighter है ये Lighter कुछ इस तरह की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस तरह के बॉक्स में आता है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि बॉक्स के अंदर हमको क्या क्या मिलता है। यहाँ पे इसका यूज़र मैनुअल है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है। इसके बाद एक हमें ये Lighter मिलता है और इसकी साथ में ही चार्जिंग केबल मिलती है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चार्जिंग केबल है। तो चलिए ये Lighter जो है इसको हम देख लेते हैं कि इसकी जो चार्जिंग केबल है वो किस तरह की है और ये Lighter किस तरह का है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें एक चार्जिंग पोर्ट दिया है और इसकी चार्जिंग केबल जो है ये टाइप सी है और पोर्ट भी हमारा टाइप सी है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको प्लेस कर देते हैं और इसको मोबाइल के चार्जर से कनेक्ट कर देंगे, जिससे कि हमारा ये जो Arc Lighter है इसके अंदर की बैटरी जो है वो चार्ज हो जाती है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे कि जो ये जो हमारा Arc Lighter है इसमें यहाँ पे कोई पोर्ट नहीं दिया गया है, इसमें बैक साइड में एक पोर्ट दिया गया है और यहाँ पे ये पोर्ट जो है माइक्रो चार्जिंग वाला है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसकी केबल भी माइक्रो चार्जिंग वाली है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसके पोर्ट में ये केबल लगा के और इसको अपने मोबाइल चार्जर से कनेक्ट करके इसकी बैटरी चार्ज कर पाते हैं। तो यहाँ पे दो तरह के वेरिएंट में ये हमें Arc Lighter जो है ये मिलते हैं। अब हम इनको खोल के दोनों को देखेंगे और इनके अंदर कौन कौन से पार्ट लगे हैं और अगर कोई पार्ट ख़राब है तो कैसे रिप्लेस करेंगे, ये सारी जानकारी आप यहाँ पे जान पाएंगे। तो चलिए इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ। बैक साइड में आप देखेंगे जहाँ पे माइक्रो चार्जिंग का पोर्ट है, इसी जगह पे एक स्क्रू लगा है। इस स्क्रू को हमको इस तरीके से रिमूव कर लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये बैक साइड का पार्ट जो है और स्क्रू ये दोनों निकल आएंगे। इसके बाद हमें क्या करना होता है, यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो इसका ऑन ऑफ स्विच है, चिमटी की मदद से इस स्विच को निकालेंगे। तो यहाँ पे स्विच को इस तरीके से आप निकाल पाएंगे, देख रहे हैं आप, इस तरीके से आप इस स्विच को निकाल पाएंगे। जब ये आप स्विच निकाल लेंगे फिर इसके बाद इसका जो अपर पार्ट है ये आसानी से निकल आएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया है और इसके अंदर की जो पुश बटन है ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये इसकी पुश बटन भी निकल आई है। इसके अंदर आपको कुछ इस तरह के पार्ट्स जो हैं ये दिखाई देंगे। यहाँ का ऊपर का पार्ट जब हम इसको धीरे से निकालेंगे तो आप इसको और अच्छी तरीके से देख पाएंगे कि इसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके से हम चिमटी से इसको धीरे से ओपन कर लेते हैं तो ये ऊपर का पार्ट जो है ये निकल आता है। इसके अंदर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एक लिथियम आयन बैटरी लगी हुई है और एक यहाँ पे सर्किट आप देख पा रहे हैं ये सर्किट लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बैक साइड में इसकी जो चार्जिंग का पॉइंट है ये पीछे दिया हुआ है। यहाँ पे एक चार्जिंग कनेक्टर है और यहाँ पे एक और आप देख पा रहे हैं स्क्रू लगा है। तो इस स्क्रू को भी हम निकालते हैं, जिसके बाद हम इस Lighter को देख पाएंगे कि इसके अंदर के पार्ट्स और क्या क्या हैं बैक साइड में। यहाँ पे आपने देखा कि मैंने इसका ये स्क्रू भी निकाल दिया है। अब हम इसको आसानी से ऊपर कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसके LED indicator हैं जो कि इसकी बैटरी कितने परसेंट चार्ज है यहाँ पे शो करने के लिए है। ये इसका मेन ऑन ऑफ स्विच है और ये पुश बटन है जो कि जब हम पुश करते हैं तब यहाँ पे हमारे Lighter के ऊपर के पॉइंट्स पे आर्क जनरेट होती है। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये एक हाई वोल्टेज जनरेट करने के लिए ट्रांसफार्मर दिया हुआ है और इसके जो हाई वोल्टेज जनरेट होने वाले पॉइंट्स हैं ये आप देख पा रहे हैं, ये दोनों पॉइंट्स जो हैं ये आगे तक गए हुए हैं। और यहाँ पे हाई वोल्टेज जनरेट करने वाले ट्रांसफार्मर के दो पॉइंट्स जो है यहाँ पे हमारे पीसीबी के साथ कनेक्ट। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो मॉस्फेट लगा है, जब यहाँ पे हाई स्विचिंग वाली फ्रीक्वेंसी जो है यहाँ पे मॉस्फेट को ऑन ऑफ करती है, ऐसी कंडीशन में यहाँ पे हाई वोल्टेज वाले ट्रांसफार्मर के दोनों पॉइंट्स पे जो फ्रीक्वेंसी के साथ यहाँ पे करंट जाता है और उस करंट से हमारी प्राइमरी की बाइंडिंग जो है वो हाई स्विचिंग करने लगती है और यहाँ पे एक मैग्नेटिक फ्लक्स उत्पन्न होता है और उसके कारण इसकी सेकेंडरी बाइंडिंग में भी वोल्टेज एक जो है हाई वोल्टेज जनरेट होता है जो कि हमारी आर्क यहाँ पे आगे पॉइंट पे टिप पे जनरेट करता है। तो कुछ इस तरीके से ये जो Lighter है ये काम करता है। तो अब बात करते हैं कि ये Lighter अगर ख़राब हो जाता है तो क्या क्या चीज़ें जो है उनको हमें चेक करना होता है। सबसे पहले तो आपको अगर चार्जिंग आपका नहीं हो रहा है तो सबसे पहले ये जो चार्जिंग कनेक्टर है इसको चेक करना है कि ये कनेक्टर तो नहीं ख़राब है। अगर ये कनेक्टर ख़राब है तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। ये वायर्स देख सकते हैं कि ये वायर्स तो ब्रेक नहीं है। और कुछ कंडीशंस में हमारी बैटरी ख़राब हो जाती है। अगर ये Lighter हम चार्ज करते हैं और फिर भी ये हमारा Lighter जो है कुछ देर ही काम करता है और उसके बाद ये फिर से डिस्चार्ज हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में हमारी बैटरी ख़राब हो जाती है। तो बैटरी इस तरह की जो है ये आपको मार्केट में मिल जाएगी। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इस तरह की बैटरीज जो है ये मार्केट में आपको मिल जाती हैं, लगभग 50 से 60 रुपये में इस तरह की बैटरी जो है आपको मिल जाएगी। और इन बैटरीज़ को आप रिप्लेस करके ये Lighter जो है रिपेयर कर सकते हैं। और भी अच्छी क्वालिटी की बैटरीज जो हैं ये आती है मार्केट में। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लगभग 80 रुपीज़ की आपको एक बैटरी पड़ती है और इस बैटरी को भी आप इसकी जगह पर रिप्लेस करके इसको दोबारा से प्रयोग में ले सकते हैं और इसको रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ आती है यहाँ पे ये जो इसकी मेन आईसी है जो कि टोटल फंक्शन जो इसमें है उनको और साथ ही स्विचिंग को ऑपरेट करती है, तो ये आईसी अगर ख़राब होती है तो ये आपको मार्केट में अवेलेबल नहीं होगी, तो यहाँ पे इसको आप रिप्लेस नहीं कर सकते। एक और छोटी सी आईसी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो आईसी है ये इसकी बैटरी का जो प्रोटेक्शन होता है वो सारे प्रोटेक्शन फीचर जो है इस आईसी द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे डीप डिस्चार्ज और ओवर चार्ज और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन, बहुत से प्रोटेक्शन है वो देती है। तो ये भी आईसी आप रिप्लेस नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये अवेलेबल नहीं होगी। यहाँ पे इसका जो ये पावर मॉस्फेट है इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं। ये अगर ख़राब हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है, ज़्यादा देर आप इसको प्रेस किए रहते हैं, वैसे इसमें सारे सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं, जल्दी ख़राब नहीं होता है। बैटरी और चार्जिंग कनेक्टर जो है यही ख़राब होगा ज़्यादातर, लेकिन अगर किसी भी कारणवश इसका ये जो मॉस्फेट है ये ख़राब हो जाता है तो इसकी जगह पे आप अगर SMD MOSFET ये वाला नहीं मिलता तो इसमें आप Z44 या P55 भी लगा सकते हैं, इसमें लग जाएगा आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, प्लेस कर सकते हैं आप इसमें। और इसकी पुश बटन्स ख़राब हो सकती हैं, यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ये पुश बटन है ये ख़राब हो जाती है। और यहाँ पे इसको ऑन करने के लिए एक और ये स्विच दिया है, इस तरह का ये स्विच ख़राब हो सकता है। और इस तरह का स्विच जो है SMD switch नहीं, आप दूसरा स्विच इसमें लगा सकते हैं। अगर ये आपको स्विच अवेलेबल हो जाता है तो आप स्विच भी रिप्लेस कर सकते हैं। यही कुछ चीज़ें होती हैं। यहाँ पे इसका जो हाई वोल्टेज जनरेट करने वाला ट्रांसफार्मर है अगर ये ख़राब हो जाता है तो ये आपको आसानी से नहीं मिलेगा मार्केट में, तो इसको आप खुद से बना सकते हैं। छोटा सा मिनी हाई वोल्टेज जनरेटर जो है आप खुद से बना सकते हैं। मैंने इस पर वीडियोज़ डाले हुए हैं, आप चैनल पर चेक करेंगे, पुराने वीडियोज़ में आपको इस तरह का जो हाई वोल्टेज जनरेटर है ये आपको बनाने का प्रोसेस जो है मैंने बताया है, वहाँ पर आप देख लीजिए और आप इसको भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस Lighter में कुछ इस तरह के पार्ट्स हैं। दूसरा Lighter भी हम खोल के देखते हैं। यहाँ पे एक और Lighter है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो Lighter है इसमें भी बैक साइड में एक जो है स्क्रू लगा हुआ है। इस स्क्रू को हम यहाँ पे खोलते हैं, आप देख पाएंगे इस तरीके से मैंने इस स्क्रू को खोल दिया है। जब आप ये स्क्रू खोल देंगे तो इसका ये नीचे का जो पार्ट है ये निकल आएगा। इसके बाद आप इसको भी खोल पाएंगे। इसको खोलने के लिए भी सबसे पहले आपको इसका जो ऑन ऑफ स्विच है इसको निकालना होता है। तो इसको निकालने के लिए आप चिमटी की मदद से इसको निकाल पाएंगे। यहाँ पर मैं इसको निकालने का प्रयास करता हूँ, आप देख पाएंगे इस तरीके से पहले एक साइड से हम निकाल रहे हैं, नहीं निकल रहा है तो इसको ऑफ पोजीशन में करके अब हम फिर से इसको निकालते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये इस तरीके से भी नहीं निकल रहा है। तो थोड़ा सा एफर्ट रखने की ज़रूरत है, ज़्यादा आपको ताकत नहीं लगानी है, आराम से ही निकल आएगा। इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया है, आप यहाँ पे देख पाएंगे ये ऑन कंडीशन में। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ पहले तो, फिर इसको धीरे से मैं इसकी जो पुश बटन है इसको प्रेस करके रखता हूँ और इसकी बॉडी के साथ ही इसकी पुश बटन जो है कनेक्ट है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और इसको भी हमने इस तरीके से निकाल दिया है। अब इसके अंदर के पार्ट्स जो हैं उनको भी हम देख लेते हैं किस तरीके से हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैं इस तरीके से इसके जो बॉडी है इसकी ऊपर की इसको खोल रहा हूँ और इस तरीके से मैंने इसको खोल दिया है। इसके अंदर के पार्ट्स जो हैं आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक स्क्रू इसमें भी लगा हुआ है, इसकी जो सर्किट बोर्ड है इस सर्किट बोर्ड में, तो यहाँ पे ये स्क्रू भी हमने इसको इस तरीके से निकाल दिया है। इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं वो भी आप देख पा रहे हैं सेम है, बस इसमें चार्जिंग कनेक्टर यहीं पे PCB में ही माउंट है। तो कुछ इस तरीके का इसका भी सर्किट है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका हाई वोल्टेज जनरेट करने वाला ट्रांसफार्मर जो है यहाँ पे इस तरीके का है। दोनों में थोड़ा सा कलर में अंतर है, बाकी सेम है सारी चीज़ें।
ट्रांसफार्मर सेम है, स्विचिंग के लिए मॉसफेट सेम है, जो मेन आईसी है वो भी सेम है, यहाँ पे बैटरी प्रोटेक्शन की आईसी भी सेम है और बैटरी भी सेम है। तो अगर बैटरी ख़राब होती है तो आप बैटरी रिप्लेस कर सकते हैं, और ये चार्जिंग कनेक्टर अगर ख़राब हो जाता है तो चार्जिंग कनेक्टर भी आप इसमें रिप्लेस कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें सेम हैं। तो इस तरीके से ये Lighter भी आपने देखा कि इस Lighter में कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए हैं, कैसे इसको आप आसानी से रिपेयर कर पाएंगे, ये सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है। ऊपर का जो पार्ट है इसको भी अगर आप खोलना चाहें तो इसको भी खोल सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इसका अपर पार्ट जो है वो खुलता है। यहाँ पे भी एक स्क्रू लगा हुआ है, इसमें एक स्क्रू पहले से ही लगा है, इसको हम हटा देते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे एक स्क्रू लगा है, इसको इस तरीके से खोल देना है और इसके बाद हम इसका ऊपर का जो ये पार्ट है इसको निकाल पाते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसके अंदर से जो ट्रांसफार्मर से दो वायर्स ये वाले आए हैं, यहाँ पे ये वायर्स यहाँ तक ऊपर आए हैं और यही वायर्स हमारे ऊपर टॉप वाले पॉइंट पे गए हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और इस तरीके से इसके जो अंदर के पार्ट्स हैं आपने देखे, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका जो आर्क है वो जनरेट हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से इसके अंदर के पार्ट्स हैं आपने देखे, और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा, इसमें आपने कुछ सीखा होगा। आप इस तरह के Lighter को कुछ बहुत अगर इसमें कमी है तो आप रिपेयर कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.